दोस्तों, आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। railway के तरफ से नोटिफिकेशन निकाल दिया गया है दोस्तों। तो ये बहुत बड़ी अपडेट आ गई है क्योंकि इसका सभी लोगों को इंतजार है। जैसे कि आपको पता है इलेक्शन होने वाले हैं, तो railway के तरफ से दो तीन लाख के करीब वैकेंसी आने वाला है, जिसमें स्पेशली ग्रुप डी का तो साठ से सत्तर हज़ार वैकेंसी आएगा, जो कि ग्रुप सी में कन्वर्ट हो चुका है। तो इसी को लेकर अपडेट आ चुका है, पूरा नोटिस आ चुका है, कौन कौन एलिजिबल है, कौन कौन लोग इसमें भरेंगे, क्योंकि यह स्पेशली इस बार चेंज कर दिया गया है। तो आइए उस नोटिस को भी जारी कर दिया गया वैकेंसी के बारे में, तो मैं आपको बता देता हूं। उससे पहले इतना बड़ा गुड न्यूज़ आपको लिए लेके आया हूं, तो एक तो दोस्त आप काम कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इसी तरह के best knowledge and fast notification पाने के लिए दोस्तों। तो आइए मैं लेके चलता हूँ उस गुड न्यूज़ की तरफ जो कि नोटिफिकेशन इशू हुआ है। आपके सामने मैं नोटिफिकेशन को ओपन कर चुका हूं दोस्तों, देख सकते हैं। पहले यह government of India ministry of railway railway board के तरफ से यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें क्लियरली मेंशन कर दिया गया है एजुकेशन जो क्राइटेरिया रखा जाएगा, एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन है उसका क्राइटेरिया लेवल वन के जॉब के लिए यहाँ पे attention education qualification for the railway job in level one. This prescribe minimum education qualification for direct recruitment of staff level one के लिए पैरामेडिक्स इन सिविल इंजीनियरिंग हो, मैकेनिकल इंजीनियरिंग हो, इलेक्ट्रिकल हो, signal telecom department and in the catering wing of railway tenth plus apprentice. यहाँ पे जो मेंशन किया गया है दोस्तों, सबसे बड़ी अपडेट है कि केवल टेंथ पास वाले आप इसमें भाग नहीं ले सकते हैं। railway ने अपडेट कर दिया गया। अब जो बच्चा, जो स्टूडेंट टेंथ प्लस ITI करके अप्रेंटिस किया है, दो चीज़ मेंशन किया है, दो टेंथ प्लस अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट हो या तो आप इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं, या तो आपके पास ITI का सर्टिफिकेट होना ही चाहिए तो आप एलिजिबल हो जाएंगे। क्योंकि दो तरह का इसमें अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट मिल जाता है दोस्तों। एक लोग जो होते हैं वो ITI करने के बाद अप्रेंटिस कर लेते हैं, और एक वैकेंसी railway कई जगह या कई कंपनियों में करवाया जाता है जो टेंथ के पास डायरेक्ट अप्रेंटिस करा देती है। तो दोनों तरफ से टेंथ प्लस अप्रेंटिस हो या टेंथ प्लस ITI, तो दोनों लोग इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिख दिया है साफ साफ, यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है कि जो भी वैकेंसी आने वाली है tenth plus national apprenticeship certificate NSA granted by NSC council for vocational training के तरफ से होना चाहिए, या तो आपके पास टेंथ प्लस ITI है केवल, वो लोग भी इसमें भाग ले लेंगे। यानी कि अब टेंथ वाले ट्वेल्थ वाले इसमें एलिजिबल नहीं रहने वाले हैं ग्रुप डी लेवल वन जॉब के लिए दोस्तों। तो ये बहुत बड़ी अपडेट है, इसमें तीन तरह का पॉइंट दिया है, उन तीनों को मैं बता देता हूं, क्योंकि अब इसका देखिए इस नोटिस का बहुत सारा वीडियो बनने वाला है, एकदम से ये वायरल करने वाला नोटिफिकेशन आया है। बहुत लोग मार एकदम लगातार बैच को बेच रहे हैं, लगातार बैच स्टार्ट हो रहे हैं, railway का एलपी बना देंगे, ये बना देंगे, वो बना देंगे। तो इसके लिए जब आप फाइनली नोटिस जारी कर दिया गया है तो आपका क्राइटेरिया अगर नहीं है तो किसी तरह आप देखिए इस क्राइटेरिया को पूरा कीजिए, जो कि फ्यूचर में कोई भी वैकेंसी आने वाला है दोस्तों तो आप यही रखने वाला है। उस चीज़ को मैं भी दिखा दूं, क्योंकि इसमें railway ने उस चीज़ को भी एकदम निश्चित कर दिया गया है कि आगे की जो भी वैकेंसी है उसके लिए एलिजिबिलिटी क्या होने वाली है। एक और चीज़ मैं बता दूं कि इस बार पक्का जो कि 60 से 70 हज़ार के करीब ग्रुप डी के वैकेंसी आपके लिए आने वाली है। तो जो लोग ITI से अप्रेंटिस कर लिए हैं, ITI कर लिए हैं, उनके लिए बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी। आप लोग स्टार्ट कर दीजिए पढ़ना, बेहतरीन तरीके से तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इलेक्शन के पहले पहले बहुत बड़ी मात्रा railway आपको जॉब देने वाला है दोस्तों। तो बहुत अच्छा नोटिफिकेशन आपके लिए आ रहा है। This prescribe minimum education qualification was, एक चीज़ इसमें पूरा मेंशन जो किया है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि जो 2018-19 में आया था तो टेंथ वाले बहुत ज़्यादा स्ट्राइक किए थे, हड़ताल किए थे, धरना दिए थे, तो उसमें 2019 और 18 वाले वैकेंसी का जो निकला था उसमें एलिजिबल कर दिया गया था। लेकिन अब जो चेंज कर दिया गया है दोस्तों, 2019 में भी बता दिया गया था कि अब ITI वाले ही इसमें भाग लेने वाले हैं। इस पॉइंट में उस चीज़ को क्लियर कर दिया है जो मैंने बताया है कि देखिए यहाँ पे this information the general public that is relation minimum education qualification was only specially for the recruitment being under centralise employment notice 2018 और आरआरसी ये 2019, the minimum education qualification for future recruitment notice after 15/6/2019, यानी कि 15/6/2019 के बाद से जो भी वैकेंसी आएगा लेवल वन यानी कि ग्रुप डी के लिए, चाहे वह सिविल इंजीनियरिंग में हो, मैकेनिकल में हो, इलेक्ट्रिकल में हो, सिग्नल टेलीकॉम डिपार्टमेंट्स में हो, कैटरिंग विंग्स में हो, railway के पा में जॉब करना है तो टेंथ प्लस आपके पास नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो आप इसमें भाग ले सकते हैं, या तो आपके पास टेंथ प्लस यहाँ पे ITI होना चाहिए। इसमें एक और चीज़ मैं क्लियर ही बता दूं कि इसमें कहीं मेंशन नहीं किया है दोस्तों कि आप railway से ही अप्रेंटिस किए होंगे तो एलिजिबल होंगे। आपके पास अगर किसी भी कंपनी से अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट है प्लस टेंथ का और ITI है तो आप इसमें भाग ले सकते हैं। तो इस चीज़ से आप निश्चित रहिएगा, बहुत अच्छा काम किया है कि कोई भी स्टूडेंट कहीं से भी अप्रेंटिस किया हो इसमें एलिजिबल है। अगर रिजर्वेशन वाली बात है तो जो railway से किए होंगे उनको उसका रिजर्वेशन मिलेगा, लेकिन फॉर्म आप भर लेंगे, आप पार्टिसिपेट हैं, आपको रिजर्वेशन का अलग क्राइटेरिया है, लेकिन आप इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। तो सभी अप्रेंटिस कैंडिडेट इसमें भाग ले सकते हैं और टेंथ प्लस ITI वाले भी इसमें भाग लेंगे। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आने वाली है दोस्तों, इसके लिए तैयार हो जाइए और बेस्ट न्यूज़ बेस्ट अपडेट पाने के लिए एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा कितने लोग कौन से पोस्ट पे railway ड्रीम जॉब पाना चाहते हैं दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।